राधे राधे एवरीवन, आप सभी को होली पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। फ्रेंड्स, होली हमारे हिंदू धर्म का बहुत अधिक महत्वपूर्ण त्योहार है। होली के पूजन के लिए हमें बिड़कले की माला चाहिए होती है। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि हम बिड़कले कैसे बनाते हैं, बिड़कले की माला के लिए हमें कौन-कौन से खेल खिलौने बनाने होते हैं, होली पूजन के लिए हम क्या-क्या चीजें बनाएं और कैसे बनाएं, ये संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलेगी। तो देखिए, गाय का गोबर हम ले लेंगे। इसके साथ ही मैंने जमीन पर ये कट्टा बिछा लिया है। इस कट्टे के ऊपर मैं बिड़कले बनाऊंगी। आप चाहे तो सीधा जमीन पर भी आप बना सकते हैं। अब देखिए, सबसे पहले हम होली का माता बनाते हैं। तो होली माता बनाने के लिए सबसे पहले देखिए, एक औरत के आकार की आकृति हमें गोबर से बनानी होती है। और हाँ, गाय का गोबर हमें लेना है। आपको किसी भी गौशाला में गाय का गोबर बहुत आसानी से मिल जाएगा। तो आप चाहें तो आप ग्लव्स वगैरह पहनकर भी आप ये ढाल बिड़कले बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, बिल्कुल एक औरत की आकृति बनाते हुए हम होली माता बना लेंगे पहले। और इस तरह से देखिए, हाथ बना दिए हैं मैंने, पैर बना दिया, आकृति मात्र आपको बनानी है। तो इस तरह से देखिए, हमने होली माता बना दी है। बीच में हमें होल जरूर करना है क्योंकि सभी माला में पिरोए जाते हैं। और गेहूं से हमने इनकी आंखें बना दी है। तो गेहूं से या खील से, चावल से आप इनकी आंखें और मुंह बना दें। इस तरह से देखिए होली माता हम बना देंगे। और उसके बाद देखिए, हमने दो दिए ले लिए, खाली दिए लेकर उनके बीच में कंकर रख दिया है हमने। और इसको हम देखिए गाय के गोबर से कवर कर देंगे इस तरह से। ये नारियल बनाना है हमें, होली पूजा के लिए नारियल जरूरी होता है, तो आप ये नारियल जरूर बना लें। तो इस तरह से देखिए, हमने एक गोल सा ये नारियल बना लिया है। अब देखिए, हम पान बनाएंगे। तो पान का पत्ता बनाने के लिए अपने दोनों हाथों को इस तरह से रख लेते हैं। अगर कोई दूसरा आपके पास है हेल्प करने के लिए तो आप हाथ रख लीजिए और उससे बनवा लीजिए हेल्प से। नहीं है तो इस तरह से आप अकेले भी पान बहुत आसानी से बना सकते हैं। और हाँ, जो भी चीजें हम बनाएंगे बीच में हमें होल जरूर कर देना है। अब हम पीढ़ा बना लेंगे। तो चकोर बनाकर इस पर हम चारों तरफ से देखिए पैर की तरह इस तरह से निकाल देंगे तो ये हमारा पीढ़ा बन जाएगा। पहले समय में पीढ़े पर ही औरतें बैठती थी। तो दैनिक जीवन में जो चीजें हम यूज करते हैं ना, वो सभी चीजें लगभग हम बनाते हैं होली पर। और यहाँ पर देखिए चूल्हा हम बना देंगे। तो तीन तरफ से इस तरह से हम दीवार सी बना के इस तरह से चूल्हा बना देंगे। अभी हम बाल संवारने के लिए कंघा बनाएंगे। तो जैसा कि मैं बता रही हूँ आपको कि दैनिक जीवन में जो जो चीजें यूज करते हैं ना, वो सभी चीजें हम लगभग बनाते हैं होली पूजा के लिए और इन सभी को माला में पिरोते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने कंघा बना दिया है, आकृति मात्र हमें बनानी है। और उसके बाद देखिए यहाँ पर हम चक्की बना देंगे। पहले के लोगों के जीवन में चक्की का बहुत महत्व होता था, घर पर ही सब आटा पीसते थे। तो गोल पहिया सा बना के उसके ऊपर हैंडल लगा दिया है। इसके बाद ये सिलबट्टा मैंने बना दिया है। तो देखिए इस तरह का सिलबट्टा आप बना दीजिए। ये बट्टा बन, सिल बन गया है, अब ये बट्टा बन जाएगा। अब हमने बना दिया है चांद, तो इस तरह से चांद बना देंगे। और सभी चीज जो भी बनाएंगे उनके बीच में छेद जरूर कर देंगे। तो सभी में हमने यहाँ पर छेद कर दिया है। इसके बाद देखिए यहाँ पर हम सूरज बना देंगे। तो आप चाहे तो इस तरह से भी आप सूरज बना सकते हैं। और देखिए किरण आप इनकी इस तरह से निकाल सकते हैं, स्टार की तरह भी आप सूरज बना सकते हैं, या आप चाहे तो बड़ी सी इस तरह से रोटी सी बना लीजिए, उसके बीच में छेद कर दीजिए और देखिए चारों तरफ इस तरह से किरण निकाल दीजिए। तो आप चाहे तो इस तरह से बना लीजिए, सूरज आप बना देंगे।
उसके बाद देखिए एक सुपारी हमें बनानी है, गोल गोल बना के उसमें हमें छेद कर देना है, बस ये सुपारी बन जाएगी। जितने भी चाहे आप इस तरह के खेल खिलौने बना सकते हैं। अब इसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि बिड़कले कैसे बनाते हैं। सबसे जरूरी है बिड़कले बनाना। इस तरह से देखिए रोटी की तरह हम एक लोई बना लेंगे और उसमें छेद कर देंगे, तो इस तरह से हम बिड़कले बना लेते हैं। एक बार मैं आपको फिर बता देती हूँ। तो देखिए इस तरह से हम रोटी की तरह लोई बनाकर उसमें छेद कर देंगे तो बिड़कला बन जाएगा। अगर आप कोई भी चीज ना बना पाए ना तो आप सिर्फ ग्यारह बिड़कले बना लेंगे, उससे भी आप पूजन कर पाएंगे, लेकिन बिड़कले बनाना बहुत जरूरी है। तो अगर आप बिल्कुल कोई चीज नहीं बना पा रहे हैं तो आप बिड़कले तो जरूर बना लीजिए। आप चाहे तो आप लोई की तरह बना के तब छेद कर दीजिए, या आप चाहे तो आप सीधा जमीन पर थोड़ा सा इसको फैला के तब इस पर छेद कर दीजिए, यानी एक गोल सा बना के हमें और उस पर छेद कर देना है गोल बना के। तो इस तरह से देखिए बिड़कले बनाए जाते हैं। और जब हम माला बनाते हैं तो एक माला में ग्यारह, इक्कीस इस तरह से हम बिड़कले डालते हैं, तब हमारी माला बनती है। एक ढाल डालते हैं और दोनों तरफ हम बिड़कले डाल देते हैं। और देखिए तो हम बहुत सारे बिड़कले यहाँ पर बना लेंगे। उसके बाद हम बनाते हैं ढाल। ढाल सबसे आखिरी में बनाई जाती है। ढाल बनाने के बाद फिर हम और कुछ नहीं बनाते हैं। तो ढाल बनाने के लिए देखिए गोबर से बड़ी सी इस तरह से गोल सी रोटी सी बना लेंगे। उसके बाद चारों तरफ से इस तरह से किनारी निकाल देंगे और बीच में हॉल कर देंगे। इसके बाद आप चाहे तो इसमें आप कोई भी डिजाइन डाल सकते हैं। मेन है कि हमें बड़ी सी प्लेट सी बनानी है, उसके ऊपर हम चारों तरफ से किनारी बना के बीच में छेद कर देना है। और ये आप घर में जितने भी सदस्य होते हैं सबके नाम की एक एक ढाल बनाई जाती है। तो आपके घर में जितने भी सदस्य हैं आप उतनी ढाल बना लीजिए। अगर आपकी बहुत बड़ी फैमिली है और आप इतने नहीं बना पाते हैं ढाल, तो जितने घर में बच्चे हैं आप उनके अकॉर्डिंग भी ढाल बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम ढाल बना लेंगे और कम से कम पांच ढाल हो सके तो आप जरूर बनाना। इस तरह से हम होली की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारे ढाल बन गए हैं, बिड़कले बन गए हैं, सारे खेल खिलौने बन गए हैं। तो मेरी तो यहाँ पर होली की तैयारी हो गई है कंप्लीट। और आप लोग होली पर ढाल बिड़कले कब तक बना लेते हैं ये मुझे जरूर बताना। और हाँ, ग्यारस आने से पहले पहले आप ये बिड़कले जरूर बना लीजिए ताकि holipuja के लिए आराम से ये सूख जाएं और फिर आप इनकी माला बना सकें। तो बिड़कले बनाने की ये छोटी सी सरल वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और होली से संबंधित सभी वीडियोज आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। होली पर बच्चों के लिए टॉफियों की माला कैसे बनाते हैं, होली के कलर कैसे बनाते हैं, पूजा कैसे करते हैं, ये सभी वीडियोज आपको मेरे चैनल पर मिल जाएंगे। सभी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप उन्हें भी एक बार जरूर देखना। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो, वीडियो अगर आपके लिए थोड़ी बहुत भी यूजफुल हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। और हिंदू धर्म के तीज त्योहार हम महिलाएं घर में कैसे मनाते हैं ये देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।